सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए।
सो फाइनली अगस्त 2024 एंड हो चुका है और यहाँ पर Realme वालों ने अपने डिवाइसेस के अंदर Realme UI 4.0 and Realme UI 5.0 का अपडेट प्रोवाइड करवाए हैं। तो यहाँ पर कौन-कौन से डिवाइसेस को सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिला और साथ ही आपके डिवाइसेस में कब तक ये अपडेट देखने को मिलेगा। इसके अलावा Realme वालों ने काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन का अपडेट प्रोवाइड करवाए हैं। तो यहाँ पर अगस्त मंथ का फुल डिवाइस लिस्ट और साथ ही सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट के बारे में बताऊंगा, तो इसके लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर डिवाइस लिस्ट और सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट के बारे में बताने से पहले हम चलते हैं Realme के ऑफिशियल कम्युनिटी पेज पर। आपको पता ही होगा कि जो भी new software update roll out होता है उसका इंफॉर्मेशन हमें Realme के ऑफिशियल कम्युनिटी पेज पर देखने को मिल जाता है। और अभी जो भी सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट हो रहा है उसमें किसी किसी डिवाइसेस को जुलाई 2024 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है और किसी किसी डिवाइसेस को अगस्त 2024 का करंट मंथ का latest enhance Android system security देखने को मिलता है। अब बात की जाए अगस्त 2024 की डिवाइस लिस्ट की, तो यहाँ पर Realme GT Neo 2, Realme 12 Pro 5G and Realme Pad 2 LTE edition को Realme UI 4.0 and Realme UI 5.0 के अपडेट के साथ अगस्त मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme Pad 2 WiFi edition, Realme 12 Pro Plus 5G and Realme P1 Pro 5G को Realme UI 5.0 based on Android 14 के अपडेट के साथ अगस्त मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme GT Neo 3, Realme GT Neo 3 150 watt and Realme 13 Pro Plus को Realme UI 5.0 based on Android 14 के अपडेट के साथ अगस्त मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Realme 13 Pro, Realme GT 6T and Realme 13 Pro को सेकेंड अपडेट के साथ Realme UI 5.0 based on Android 14 के अपडेट के साथ अगस्त मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Realme 13 Pro Plus को second update, Realme 10 Pro Plus and Realme 9i को Realme UI 5.0 based on Android 14 के अपडेट के साथ अगस्त मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है।
इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की तो Realme 11 5G, Realme Narzo 60X 5G, Realme C67 and Realme 11X 5G को Realme UI 5.0 based on Android 14 के अपडेट के साथ अगस्त मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Realme C63 5G, Realme GT6 and Realme 12 5G को Realme UI 5.0 based on Android 14 के अपडेट के साथ अगस्त मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Realme 12X 5G, Realme Narzo 70X 5G and Realme C65 को Realme UI 5.0 based on Android 14 के अपडेट के साथ अगस्त मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की तो Realme N65 5G, Realme 13 Pro Plus and Realme 13 Pro को Realme UI 5.0 based on Android 14 के अपडेट के साथ अगस्त मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Realme Narzo 50 5G, Realme 11 Pro Plus, Realme Narzo 60 Pro and Realme 11 Pro को Realme UI 5.0 based on Android 14 के अपडेट के साथ अगस्त मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। अब दोस्तों बात की जाए Realme के सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट की, तो उसके लिए दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram Channel का लिंक जो है ऐड कर दिया है। आप यहां पर आकर अपने सिस्टम एप्लीकेशन को अपडेट कर सकते हैं। यहां पर आपको Realme UI 4.0, 5.0 and Realme UI 6.0 का काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट देखने को मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों अगर आप Realme UI 6.0 का सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट करेंगे तो केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा, हो सकता है आपको ऐप्स क्रैशिंग इशू वगैरह देखने को मिल जाए, तो आप अपने रिस्क में केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा। तो ये रहा अगस्त 2024 का फुल डिवाइस लिस्ट, जिन्हें Realme UI 4.0 and Realme UI 5.0 का अपडेट देखने को मिला। साथ ही Realme के सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट के बारे में बताया हूँ। तो अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।